वर्निवे सरमनिय दर्ष्यनं मन्दहा सरुचिरान नाम्बुजं पूजितं सुरनरोत्तमेर्मुदा धर्मनंदनमाहं विचेंत ये ओमवतारिने स्री स्वामि नारायनाय नमो नमः स्री सहजानन्दाय नीलकंठाय च नमो नमः स्री गुरुचरण कमले अभ्यो नमो नमः बोलो स्री स्वामि नारायन भगवान नी जै स्री हरे कृष्ण महराज नी जै स्री घनस्याम महराज नी जै बदा भग्तों ने जै स्री स्वामि नारायन स्री हरी चरित्रा मुरुच सागर द्वितिय पूर ना तरंग अग्यार मा गैकाली कथा मा आपड़े स्रवन कर्यू साक्साथ गंगाजी प्रगड थया प्रभुनी पूजा आर्ती करी थाल बनावी जमाड़िया त्याथी प्रभु चालता थया विप्रना रुपमा महादेव जी पधार्या अने प्रभुने प्रार्थना करी हुँ रसोय बनावू अने मारा अतनी रसोय आप स्वीकारो ब्रामणना रुपमा रहेला महादेव जी आविनिते भगवान श्रीहरी ने प्रार्थना करी भगवान श्रीहरी ये अनुमोधन आयपलू त्यार्थी कथा सरू थसे पूर बीजु तरंग बार्मो आ तरंगमा हरद्वारमा महादेव ने श्रीहरी ये जमाडी पूजा करी ए प्रसंग आपने साम्भली सु ए उत्तम राजा ते विप्रे रसोई बनाववानी सरू करी त्यारे त्यां सती आविया त्याने हेत थी पूछियू अरे विप्र तमे क्यारे रसोई करी न थी छता आज रसोई करवा लागया छो एतले कई नवीन वात लागे जे त्यारे विप्रे कहियू महान नेश्ठीक व्रत राखनारा आ वरणी आविया छे ते पोताने हाथे रसोई बनावी ने क्यारे कज जमे छे त्यारे आवी ने सती बूलिया तमे जाते रसोई बनाववा लागी गया छो तेथी मारा मनमा अतीसई आश्या चे तेनु खरू रहस्य सूँचे ते मने जणावो आपने आस्थले आविया ते केटलाई यूग विती गया छे ते समय मा सूक औने सनकादिक विगेरे अपार नेश्ठीक व्रत धारियो अही आवी गया छे पण आ वाद तो कोई घणी महत्व भरी जणाई छे अही आजे मोटा मोटा सिद्धो आवे छे ते बधा आपनी सेवा करे छे त्रिलो किमा आपना थी कोई मोटू न थी माटे आ वाद ने तमे चुपावी राक्षो नहीं सती पार्वती जी अने महादेव एतले कि सिव जी हज्जारो वर्सो थी युगो थी जे भूमी उपर तपस्चरिया करे छे एज दिव्य भूमी नू नाम हरत द्वार गंगाना किनारे महादेव जी त्या युगो थी तपस्चरिया करे छे दिव्य रूपे सिद्ध छे पोते जानी गया के मारी आ पवित्र भुमी मा तपो भुमी मा सामे चालीने पुरुषोत्तम नारायन वर्णीना रूपमा बटुक ब्रह्मचारीना रूपमा एक बालक योगी बनीने बाल योगी रूपमा अविरया छे ब्रामणनू रूपलाई काणके बधाक ओलखी न जाई एतला माटे ब्रामणनू रूपलाई प्रभुने प्रार्थना करी रसोय बनावानी सरू करे पर सतीने आश्चरिय थयू अने तमें क्यारे रसोडामा गया जनो हो जिन्दगी मा अने पेलली वार रसोडामा जाओ तो आश्चरिय थो कोकने थाए आँ क्याने कया गुरु मली गया छे आजे यम तो थाए महादेवजी ने रसोड करता जोई आश्चरिय थी पूछियू आश्चू करो जो करे देवी आ महान योगी आएवा छे पोताना आथे तो बनावी ने जमता न थी माटे येने आजे मारा आथे हूँ बनावी जमाडू यमने राजी करू यमनी सेवा करी लो अवे सत्तिने वधू आश्चरिय थाई। सत्ती एटले पार्वती सीवना पत्नी छे एटलूज नै सीवजीना महान भक्त पण छे सीवजीना प्रथम हरोलना भक्त गणवा होई तो पार्वती छे राधाय कृष्णना अर्धांगी नी पत्नी तो खरा पण साथे साथे भगवान श्री कृष्णना परम स्रेष्ट भक्त एपन राधाज छे लक्समी जी भगवान नारायन ना पत्नी पण छे औने भक्त पण छे पार्वती जीने आश्चरिय एवार्तनू थयू क्या आपणिया भूमी मा मुट्टा मुटा सिद्धू, मुटा मुटा तपस्वी, सुकजी, सनकादिको, नारज्जी वगेरे पधारे एवा महान सिद्धू आवे छे छतापन ए तमारी सेवा करे छे आज दिवस्थूधी मे क्यारे जोयूनोतिक तमे कोई नी सेवा करी होई मारा अनू भौमा मारी बुद्धी प्रमाणे आत्रण लोकमा तमारा थी पर कोई छेज नई सती सिवजी ने आवी विननती करे छे तो तमे आ नानायवा ब्रह्मचारी सिद्ध साधक बालियोगी माटे रसोई बनाव एने राजी करवानी तमन्ना राखो वधारे आश्चरिय थाई आते वली क्योँ कोण छे आ सामाटे तमे ने राजी करवा आतली मेनत करो छो त्यारे सांभळो अगे आ सास्त्रमा लखेली वात वाचू छू भगवान स्वामी जारेन कोण छे येने ओलखवाने ये तो गोपालांद स्वामी के मुक्तानंद स्वामीनु काम छे आपणे आपणा घरना मानसोन नथी ओलखी सत्ता घरना तो केवा पस्ताता होई छे भगवाने उलखवानी वाद्तों अगरी छे गुणात्तानंद स्वामी एतला माटे तो कहे चार घाती एमा पेलली घाती भगवानने ओलखवाroughा बिजी घाती साधूने ओलखवा त्रिजी घाटी देह थी आत्माने नोखो करवो अने चोथी घाटी पंच विशय अत्ती सारा होई ये माथी राग एटले वासना टालवी सारी वस्तू माथी आसकती टालवी अचार घाटी अगराम अगरा काम छे उपनी सदोपणें कहे छे नाय मात्मा प्रवचनेन लभ्यह नमेधया नबहुना सुरुतेन बुद्धी द्वारा वानी द्वारा के सास्त्रों द्वारा समझी सकाई एवा परमात्मा न थी यतो वाचो निवर्तंते अप्राप्य मन सासह जे प्रभुने मन वानी के बुद्धी पहुची नथी सकता एवा एपरमात्मा छे ए भगवानने ओलखवा माटे सती पार्वती टुकातो पड़े जने तो आपनी बुद्धी क्या जाए आसित बगत जो स्रद्धानी आँख न थी जो विश्वासनी आँख न थी उगड़े तो एतली वस्तु नक्की ये भगवानने ओलखी तो नज सके एस्रद्धाना दिवड़ाने जल तो जराख जे स्नेह के रूतेल तेमा सदातु पूरजे मनना मंदिरे जो जे अंधार उताये ना कोई भगतनी केटली वेधक केटली मर्मस परसी रदैनेस परसी जाए एवी अप्रारत ना जे मनना मंदिरमा स्रद्धाना दिपक ने स्नेह एतले प्रेमनु येमा तेलपूरी सदा माटे प्रगट रागजे जेती करी मारा मन मानसमा मन मंदिरमा क्यार एक महराजनी मुरत देखायावे तो ये मुरत ने हुँ ओलखी सकू भगवानने ओलखवा माटे रामाण नी पन कथा छे सिउजी भगवान रामनी स्तुती करे छे जग जाहर वाद छे तुक्की बुद्धिना मानसो सास्त्र ने भगवानने संत्ने नथी समझे सकता एतला मारे सास्त्र ना बिजा द्रश्टांत आपवा पड़े तमने भगवान राम प्रगट छे इनी गाथा सिउजी वरणवे छे अने ज्यारे सिताना विरहमा बावरा बनी राम जंगल मा भटके छे अने सती ये रामने जोई महादेवजी सिवजी ने कहे छे अरे अरे पतिदेव तमे कोने ब्रह्म कहो छो तमे कोने परब्रह्म कहो छो तमे कोने भगवान कहो छो आप पागलने पत्नीनी पाछल पागल बनेला बावरा बनेला जंगल जंगल जाड जाडने पुछनारा एक ब्रह्म होए नी पत्नी ने कोई राक्सस उपाडी सके न समझानिवाई केवा केवा तर्क करिया त्या सुधीनी कथा जे केवु परिक्षा लेवा जाओ रामनी तुलसिदास जी महराजे रामचरित मानसमा कथा वर्णवी छे परिक्षा लेवा तो सती गया पन केटली मोटी भूल करी छे पार्वती जेवा पार्वती जो भूल करी सत्ताओए अजेई भाई भगवान ने ओलखवा माटे तो तमारून मारू गजु खरू खरू एकज मार्ग छे एकज रस्तो छे धर्मस्य तत्वम नहितम गुहायाम आए एकलु बदु गुप्त तत्व छे एकलु बदु शुक्स्म तत्व छे एना माटे एकज मार्ग छे महा जनो एन गतह सपन्धा मुटा पूर्शय जे वाद करी ए वादने स्विकारी लेवि एना करता सारी बिजी कोई वाद न थी एतला माते दुनिया मा कहवाई छे, मुट्ता मा मुटी पाट साला होई तो कई अनुभवी मानसनी साथे रहवू लोको वारम वार प्रस्न पुछता होई, स्रीजी महाराज केवीरीते सर्वो परी छे सूंक केवू, आ गांडा मानसोंने सूंक केवू, एतला माते सर्वो परी छे, गोपालांद स्वामी जिवा साथू, ग्रहोनी गती फिर्वी सके, ब्रह्मांड ने आखुक्षन मा उत्पन अने विनास करी सके, आवा समर्थ साथू, जेना परचावो जानो छोने काता विनानी बोरडी राज़कोटमा जोओ, सारंगपूर्ना अनमंजी दादा, स्वामी अनमंजी महराज़ पधरावी आवाज़ो मा लाखड़ी सुकाम मूखी, चालो केसो तमें क्यारी विचारेवू, अनमांजी महराज पधरायवा बाजुमा लाकडी सुका म्मुकी आवु कोई जिगे कोई इतिहास मा थयू छे कोई करू छे नती करू सामाटे गोपालान समी नवू करू इतला माटे स्वामीने खबर छे क्या अनमांजी महराज दुखियारान दुख टालवां हुँ बेसारो छु स्रीजी महराज तो सर्वोपरी छे ए क्या आवा दुख टालवानी नानी सामान्य वाद ए क्या करे पन अनमांजी जाने छे स्रीजी महराज जाने छे नुँ जानू छु पण आवनारों समाज लालचो लोको स्वार्थी लोको मतलबी लोको येने जारे हनमान जीतित पोतानी बद्धी कामनाव सफ़ल थती देखा से तेरे भगवानने सर्वोपरी पुर्षत्तम नारणने बदाने बुली जसे ये बुले नहीं समझा तमे ये भुला न पड़े अनमान जी सारंगपुर्णा मंदिर मा आवनारा मानसो भुला न पड़े एतला माटे स्वामी बाजुमा लाकडी मुकी अने कहिऊ कि दादा ज्यारे काम न करे त्यारे मारिया लाकडी वापर जो बुद्धी मा नसमा येवा दाखला जिया अवे अनमान जी महराज करता स्वामी नुस पर्ष करेली लाकडी येमा आजे पन एकलो प्रताप देखाई छे आजे पन अजेई भाई काल भेरव आवे अनमान जी नी जाली उपर चड़ी जाए तमे सारंगपुर मा बद्धा जाने च्या दाखलो कदा चीनी विडियो क्लिप ओनलाइन हसे पन खरी मेतो वर्षो पेला आक थी जोयू छेतले जाली उपर चड़ी जाए पत्चीस मानसोने आम फेकी दे एकली ताका तेनाम आवी जाए जाली आपन नेम लागे तोड़ी नाक छे अनमान जी महराज नी एवी ताका तवालो एक काल भेरो पन गोपालान समिनु एक मंत्र जे बेशी जाए एक काल भेरो जे शरीर माँ छे बोले छे एक जेट वरस मुने याद न थी एतले बोलतो न थी सारंगपुर्ना पुजारी सारंगपुर्ना संतो घणा बधा सारा संतो अरी बुगतो बद्धा जाने जग जाहर वाद छे कि अतला लाख वरस्थी 32 लाख 14 लाख अतला लाख वरस्थी आ ब्रह्मान मा फरूचु पन आओ सिद्ध संग गोपालान समी साम्या अगली करे आओ सिद्ध संग पेल्ली वार जोयू ये लाकडी नो परता अवे अनमान जी महराज करता लाकडी मा एतलो पावर तो लाकडी जिना आथमा हती एक गुरुदेव गोपालान्द स्वामी मा पावर केतलो हसे तो गोपालांद स्वमी मां एकलो पावर तो एक गोपालांद स्वमी जेवा 500 साधु जे पुरुषोतम नारणनी चरणमा धूड थाईने बेशी जाई दासना दास थाईने बेशी जाई अस्टित्व ओगाली ने बेशी जाई ये पुरुषोतम नारण केवा हसे येना मांट एकस सब्द वापरोजोए कयो सब्द सर्वोपरी गाथ वाली लो गुरुजे कयूने सर्वोपरी तो मारो एक महरात छे सामाटे एतला माटे गोपालांद स्वमी कैने गया सामाटे मुक्तानंद स्वमी कैने गया साम आटे ब्रह्मानंद स्वमी नित्यानंद स्वमी लखी ने गया, साम आटे गुणात्यानंद स्वमी निस्कूलांद स्वमी कई ने गया एतला माटे अवे सामभलो, पार्वती जी ए भगवान राम उलख्वमा पन भूल करी हती, परिक्षा करवा पोची गया, परिक्षा करवा मां पाची बिजी भूल करी, परिक्षा घणिरी ते लेवाई, पन पार्वती तो सितानु रूपले इन परिक्षा लेवा गया, महादेव जी ए छ त्याग करी दिदो रामचरित मानसनी कथा साम्बलो भगवान तरक थी संसै थी नथी मलता तत तरका प्रतिष्ठानात भगवान व्यासे निरणे आपी दिदो तरका प्रतिष्ठानात तरक एक क्यारेपन परमात्माने प्राप्त नथी करावी सकतो स्रद्धाने विश्वास पार्वती जे प्रस्ण पुछेँ पार्वती सतिना रूप मा प्रस्ण पुछे छे कि अत्यार सुधी जेजे सिद्धु आयवाई बधा तमारी सेवा करता त्रिलोकी मा तमारा थी पर हुँ कोई ने जानती न थी तो आजे तमे एक नाना बालुडा योगी माटे आविरिते रसोई करो यहनी सेवा करो यहने राजी करवानी इच्छा धरावो आज सुचे मने समझावो केतक जुग भये यह ठोरा सुकसन कादिक आत बहोरा केतक जुग भये यह ठोरा सुकसन कादिक आत बहोरा ओर नेश्ठिक आत अनन्ता या बात कोई महा बलवंता केतला युगो थी आस्थानमा मोटा मोटा सिद्धो आवी गया आउ क्यारे बनू न थी आज उल्टी गंगा केम अत्यार सुधीना सिद्धो तमने राजी करवा आउता हता तो आजे आज केवा सिद्ध आएवा येने राजी करवा माटे तमारे रसोई करवी पड़े सूचे रहस्या क्या है इसके पिछे राज क्या रे विप्रे कहिए सीव जी ने खबर पड़ी गया से सीव जी जवाब बहुत सरसाय पोजे तमें ध्यान करो तुरंत ख्याल आवी जसे पची विप्रे कहेला वचन प्रमाने सतीय ध्यान करी अजय भाई सीव जी समझी गया एक वार तकरार करी तो सती ने छोड़वी पड़ी ते विजी वार जो तकरार करी तो फरी डाइवर्स लेवा पड़ से तुलसी दास जी महराजे खुब सरस रामचरित मानस मा लख्यो नव ही विरोध नहीं कल्याना नव मानस साथ है क्यारे विरोध यले तकरार न कराई जगडो न कराई यमा आमा आहा करी देवाई सस्त्री तलवार लेन उभो येन आपने हमेज ए केम तलवार लेदी कोने मारवा माटे है तो ये आपने जडाडी दे त्यां पची तरक न कराई इके सिधा चालो आथमा खुली सस्त्री पेल्लू लख्यो जिना आथमा सस्त्र छे येनी जोडे पची बहु माथा कुट न कराई कराई आ सरहद उपर सैनी को रेता हो पची गाम्मा आवे इनी जोडे जगुडो न करे काण की तो सरहद ना मुड माज होई आने बने छे दाखलाएवा येने येनूं मुड यवद थे गए होई पची इबले गाम्मा आया पणी ये मजमत्य का सरहद अच्छे एलोसी बोडर अच्छे कारगिलनी सरहद नीजे मजू भाव है सस्त्री, मर्मी तमारी खांगी वाद जानतो होई ए मानस साथे क्यारे तक्रार न कराए जो तक्रार करो तो तमारी गुप्त वाद में जाहर करी नाखे तमने बधनाम करी नाखे प्रभू, राजा एनी साथे तक्रार न कराए स्रीजी महाराजे शिक्षा पत्री मा पन लख्यू ने राजा, राजा नो मानस अने त्रीजो स्त्री नव मानस गणाए व्या एनी साथे विरोध न कराए एमा तुलसी दास जी महाराजे लख्यू पत्नी साथे पन बहुँ विरोध कराई नकर बीजे दिवसे उपवास करवानी तियारी करी देवानी दसम ना दिवसे करी लेव वांदोने एका दसी उपवास होई आजे दसम अच्छे ना मैं कालेका दसी छे विप्रना रुपमा महादेव जी एक कयो कि सती तमें ध्यान करो ने तमने बधु समझाई जसे आ ध्यान थी समझाई वस्तू छे वानी थी समझाई वस्तू नथी त्यारे तेने जणायू कि आ वरणी तो सीवजी करता पण गणा अधीक छे सती ये ध्यान कर्यू इध्यान मा पोते सिद्ध छे तपस्वी छे, दिव्य तेज देखानू, तेज ने विशेने अनन्त सीव, अनन्त अवतारो, अनन्त सिद्धो, जिनु स्तवन करे, यवा प्रभुना दिव्य दर्शन करिया, ते देखीने सती अत्यंत आश्चर्य पाम्या, ज्यारे वर्णीने सहुती अधीक जानिया, त्या त्यारे तेने सत्व, रज, अने तम, ए मायाना त्रणे गुणोथी पर वर्णीना स्वरुपनू ध्यान करियो, त्यारे सतीने यथार्थ स्वरुप देख्या मागियो, पेल्ला सिवस्वरुपनू ध्यान करियो ओतु, सिवजीनिक रुपातियमने समझानू एतलू, क्या बधा सिद्धो करता पन पर सिद्धो ना इस्वर सिद्धो ना स्वामी छे। नथी आवडती। आ नवा रसोया छे। आने जो रसोय उमंग माने उमंग मा बनाव से। तो तमारू पेट दुख से। घणी वकत थाई। एका बिजाने रसोय बनावता जो उत्षा चली जाई। अमारा संतो मा पने उत्थाई। कि आपणा रूसी स्वमी केतलो सरस्थाल बनावे निलकन स्वमी केतलो सरस्थाल बनावे। तो मारा जिवा काचा रसोय ने क्या रेक थैक चालो आपड़े बनावा जही है तो ध्यान राखू पड़े यह मैं मिठा उपर तो खास नकर आपड़ू मिठू भगवान सुधी सतिय प्रार्तना करी आप जमो तेवी रसोय आ विप्रने बनावता नथिया वड़ती जो आपनी मरजी होई तो हूँ जहीने रसोय बनावी लावू वर्णी यह कहियो आज सास्त्रनी एक एक वाद सांबलो पार्वती ये पती सीवजी विप्रना रूप माझे ने प्रस्ण पूछयो तेरे सीवजी ये बहुँ सरस्च जवाब है पो कि देवी तमें ध्यान करो तो समझाई जसे तक्रार न करी एक वार आटलो मोटो अनुभू थे गयो अथडाए पड़े, तोयजी समत्ति नथी तक्रार न करी, भूतकाल नजी याद न करो पोताने याद छे एक ले पोते एनि वादने ध्यान माले पोते के बहस मा न。 अने ध्यान करवान रस्तों बतावे पार्वती पोताना स्वभावमाँ आजी छे फरिवार प्रभुने प्रार्थना करी आ रसोई बनावे छेना करता मने अनुमती आपो हुँ रसोई बनावी तमने जमाडू अवे स्रीजी महारत्स नुझ जवावा पे साम्बलो त्यारे वरणिये कहिऊ उँँ कोई ने कई कहू नहीं तो अमेंने विप्र परस्पर समझीने करो अ पतीपत्नीनों मामलो छे मां अमारा थी पड़ाई अ समझवा जवी वाद छेने अमारे तो जमबानू काम छे विजु के काम नथी माते जेते रिते जल्दी था रिते करी ने तमे बे समझी लो कोणे बनावू, कोणे नव बनावू, कोणे सु बनावू अमे अमा वच्चे पड़िये नई आप प्रसंग तो आपड़े बहु सांबली सु पन थोड़ू समझी लई भगवान स्वामी नारणनू सर्वो परिपणू एजे ना सिव ब्रह्मा पुजे पावलारे सेस सारदनिगम गून गायरे सुन्दर वर मारा स्रीहरे रे मोटा मोटा देवो जे परमात्मानी स्तुती करे एज भगवान स्वामी नारण कोण छे केवा छे हम्मेशा में कईउने तमें के हुँ आपणी बुद्धी थी 12 इचनी फुटपट्टी थी फुटपट्टी नानियान 12 इचनी एक फुटपट्टी 12 इचनी फुटपट्टी थी तमें पुथ्वीनू माप लेवा निकलो पोसीबल खरू खरू आपणी बुद्धी तो 12 इचनी फुटपट्टी करता नानि अने आ पुर्शोत्तम नारण पुथ्वीशू अननकोटी ब्रह्मान्डों करता पन अधीक एने आपणे बुद्धी थी न जानी सक्के जानवा माटेनो एककज मारग छे एतला माटे सास्त्रों मा लख्यू कि पेल्लू ग्नान इंद्रीय जन्य ग्नान चे पन बद्धू ग्नान इंद्रीयो थी नथी थतु गणी वस्तु आख्ती नती देखाती छता मानस माने चे जेम के धुवाणू देखा नो आपणे सु मानी लइ। तीअ आग लागे ची जोही छे आपणे अनुभेवु छे आपड़े छता मानी लेएची जोयू नथी देखानू नथी छता मानी लेएची इंद्रियक जन्य गनान करता बुद्धी वाडा मानसो मातेक बिजू गनान छे जिने अनुमान नुगनान के होई शवारे बार निकली और पुर्थवी पलालेली भीनी देखाए तो आपड़े शुमान ये रात्रे वर्साद पड़े होची आपड़े जोयो नथी कोके तमे उठाता अले आपड़े उठवानी वाद के आँखी पललेली छे उठ्थाता अकनो तो आट्या सिधी वाद छे अनुमान नुग्नान चे अनुमान पण अर्धू देखातु न अर्धू नो देखातु त्याज लागे पानी देखानू पण वर्साद पड़तो देखानू नथी एटले तेम अनुमान लगाडू तु वाडो देखानो, अड़्धू देखानो, अड़्धू नसी देखातू, एतले तम्हें अनुमान लगाडी सको, पण गणा एवा तत्व छेक जे अड़्धा पन द्रस्य न थी, एवा तत्व केविरिते ओलखवा, एना माटे एकज प्रमान छे, प्रत्यक्स प्रमान, ए एना करता स्रिष्ट आगम प्रमान, इतले सास्त्र प्रमान, शास्त्र मा लखेली वाध, सत्य छे, विश्वास राखी, अने जियारे जीव शास्त्रनों с्रवन करे छे, त्यार पछे ने वाध नोणूभध थाई, थाइने थाई, एतला माटे श्रवन, पछी मनन, अने प्रातिक यूग येह साइंटीफिक एक मापदंड एव चे त्राइतर्यन साइंच नो एव प्रुवार् करे येहेह ब्रीव महें प्रवंवारे। एकस्प्रीमेंट करे और बेजेएहरे अब के है पेला ये लोकोई टेस्ट करया H2O hydrogen oxygen बदु मिक्स करू औने पच्छी लोकोई पूर्वार करें पच्छी स्विकाईरू H2O एतले वोटर आभिग्नान जारे अध्यात्मिक जगत उल्टू छे के उच्छे के पेला मानो सुन मुँँ आतमा छू सर्वात त्यां थी थाई मुँँ देह न थी औने छिये सुन आपड़े बदा सुमचिये आपड़े मानसी पुजा करवा बेशिये आपड़ा उपनी सद्धनों तमे जुव अंदर बराबर वेदो माउंडा उत्रो सर्वात बद्ध्य त्यांजी थाई इसा वाश्यम इदम सर्वम यत किंच जगत्यां जगत तेनत यक तेन भुण जी थाहा मागरिधा कस्य स्विध्धनम सर्वात बद्धानी आरीते थाई जेकाई देखाईचे माँ सर्वत्र इस्वर व्याप्त रह्या छे जेकाईचे बद्धु इस्वर नूज आपेलू छे केम मानवू खरीदू छे आपड़े मेनत करिनी मेलवू छे आपड़े मानी सकाई भगवान नू आपेलू छे सास्त्र एतला माटे विग्णान नो मार्ग भहुतिक दुनिया नो मार्ग आखो जुदो छे के पेला प्रयोग थाई औने पच्छी येनो स्विकार थाई आध्यात्मिक जगत्मा पेल्ला स्रद्धाती स्विकार थाई पचि ये स्रद्धात तम्नेना प्रयोग सुधी अनुभव सुधी लई जै स्रीजी महराज सर्वोपरी छे केवा केवा सास्त्रों वचना मुरुत्मा पन महराजे स्पष्ट दूद अने पानी छुटू पड़ी जाई इवी वातों करी छे कार्यानी नुँ दस्मु वचना मुरू थोड़ा सब्दो वाचू अने जे भगवानना भक्त होए ते भगवानने प्रतापे करीने ब्रह्मा, सीव, सुकजी, नारत ते जेवा पन थाई अने प्रकृती पूरुज जेवा पन थाई अने ब्रह्मतता अक्सर जेवा पन थाई तो पन स्री पूरुसोतम नारैन जेवो थवाने तो कोई समर्थ नती आयो गईो पात तत्व छे जीव एना करता उपर इस्वर एना करता उपर माया माया थी पन पर छे ब्रह्म एतले अक्सर तत्व एना थी पर छे परब्रम परब्रम एक छे ब्रह्म सुधी जीव पोची सके तप करिने साधना करिने धर्मनियम आगना उपासना करिने अक्सर जेवो थाई सके ब्रह्म जेवो थाई सके पन परब्रम जिवातो एकज छे, एकज एना जिव बीजो कोई नथी नतत समस चाब्यदिकह कुतों यह ये भगवाननों समान जो कोई नथी ते नाथी अधिकतो केविरिते होई सके पुर्षोतम नारेन जिवातो एकज छे परम तत्व एकज चे, सर्वो परी तत्व एकज चे, साम्पलो मध्यनु वचनामरुत तेर्मू ए अक्सरातिद जे पुरुसोतम भगवान चे तेज सर्वे अवतारनु कारान चे औने सर्वे अवतार पुरुसोतम माँ थीज प्रगट थाई चे अने पाचा पुरुसोतम माज लिन थाई चे अंत्यानु वचनामरुत आड़त रिसुम सब्दोने ध्यान्थी साम्बल जो गुजराति माँ चे एवा जे ए पुरुसोतम भगवान महराजे अक्सरधामनी मूर्तिनु वरणन केडू अक्सरधामना बिराजमान भगवान मुक्तो सेवियस स्वरुप एनू वरणन करिन बोल्या एवा ए प्रत्यक्स पुरुसोतम भगवान तेना स्वरुपमा अने अक्सरधामने विश्चे रहिया आजे भगवान कई पन भेद नथी महाराज अक्सरधामनु स्वरुपनु वर्णन करी पची बोल्या एजे पूर्षोतम भगवान छे तेज तमारा नयन गोचर छे आगल निवाण तमारा नयन गोचर एकले आखनी सामे छे तमारी सेवाने अंगिकार करे छे तमे जिने इस्टदेव मानो छो एकले बे अक्सरधामनु वर्णन करी महारत बोल्या एज भगवान अत्यारे क्या छे तमारी आखोनी सामे शू करे छे तमे जिने इस्टदेव कहो छो ते सामे बेठा ये एवा आ प्रत्यक्स पूर्षोतम भगवान यतले सामे बेठा छे ए गडपूरमा बेठा छे ए लिमबडाना विचरहया जे भगवान तेना स्वरूप मा काई पन भेद नथी एबे एकज छे अन्य एवाजे आ प्रत्यक्स पुर्शोतम भगवान आ बन्य एक छे एवाजे आ भगवान ते अक्सरादिक सर्वना नियंता छे अतमारी समय बेठाचे कोण छे अक्सरादिक सर्वेना नियंता इस्वर ना पन इस्वर छे सर्व कारण ना पन कारण छे अने सर्वोपरी वर्ते छे अने सर्व अवतार ना अवतारी छे अने तमारे सर्वेने एकांतिक भावे करीने उपासना करवा योग्य छे केतला सास्त्रो आपणा संप्रदाय मा बे देश चे वर्ताल देश अम्दावाद देश घणा सास्त्रो वर्ताल देश मा वधारे प्रचलीत होई तो अम्दाद देश मा नथी होता अमुक अमदाद देश्मा प्रचलित होई तो वड़ताल देश्मा नसी होता पड़ अमुक सास्त्र एवाँ छे जिम्के वचना मुर्द बन्ने देश्मानिय चे अपड़ एनीज वात करी विजा कोई शास्त्र गुणात्यानें स्वमेनी वातो वड़ताल देशमा छे तो अमदा देशमा न थी होती एकली बदी तो अमदा देशमा अमुग गरंथो घंश्याम लिला मुरूत वगेरे छे तो वड़ताल देशमा ओचू छेनू चलन पणवे बिजू सास्त्र बिजाजे सास्त्रो बन्य देश मान्य छे बन्य देश मा पुषकल छपाई छे वन्चाई छे एवा थोड़ा सास्त्रो आचारियस्री विहारी लालजी महराजे लखेलो हरी लिलाम्रुद ग्रंथ किटली जग्याए एमाना बेतन प्रसंग कही दो निलकंठ वर्णी जेनी वातत्यारे चाले छे एज वर्णी लोजमा आवे दिव्यरुपे रामानन्द स्वमी जानी जाई रामानन्द स्वमी गामो गाम पत्र लखी समाचार मोकली दे आमे भूजमा छे अमारा दर्सं इछनारा अमारा आस्रीतो अमारा दर्सं करवा भूज सुधी न आवे तमे लोज जजो अने नाना नवा निलकंठ आईवा छे ये वर्णी राजना दर्सं करी अने संतोस मान जो एवी अमारी बधाने आगना छे आवा समाचार गामो गाम मोकले येमा स्येखपात नामनु गाम लालजी सुथार नामना भक्त गुर्देयु रामानंद स्वमीना अनन्य असरीत समाचार मले एने एम थाई गुरू महराणी आगना छे मने एम लागे छे आगना नी पाचल परिक्सापन छे कि शिष्यों ने मारामा केकली स्रद्धा छे नाना आवेला, नवा आवेला, कालना आवेला गुरूने छोड़ी एनी पाचल जवान लालजी सुथार आगना होवा छता समाचार मल्या छता दर्शन करवा निलकंठ वरणीना न गया अने सिद्धा भूज छेक चालीने गया रामानन समी ठपको आए पो लालजी बैये हाथ जोड़ी माफी मागी गुरु महारत तमे परिक्षा को ना ना खुब महान छे केवा मोटा छे तमेयम कहोच्वा आ ना ना न थी मोटा केवा मोटा छे कहे लालजी ते मोटा केवा दत्ता त्रीके रुस्वदेव जेवा केवा छे दत्तात्रे जिवा नाना एनाथी मोटा रुसब देवजी जिवा एनाथी पण मोटा तुस्नु रामचंद्र भगवान जिवा और एनाथी पण मोटा केवा तो रामानंद स्वामी बोलिया आ संप्रदाईना स्थापक चे रामानंद स्वामी उद्धवनो अवतार हता एतले आ संप्रदाईना नाम पड़ू उद्धव संप्रदाई आ संप्रदैना स्थापक, आ संप्रदैना प्रथम पुरूस, आ संप्रदैना प्रथम आचारिय, रामानंद स्वामी येज, पोते पोताना मुखे अनन्त वार भगवान स्रीहरी सर्वोपरी चावात करीजे जेम कृष्ण मोटा सर वेथी, तेम आचे मोटा वली तेथी, जेम तमे कृष्णने सवती अधीक मानों छो, कृष्ण जेवा कोई ने न थी मानता, लालजी भाई येव न थी, आ निलकंठ छे ने, येतो कृष्ण करता पन अनन्त महान छे, रामानन स्वामी कहेच आचे अवतार ना अवतारे घणु सुक हिये वेस्तारे हरिल्या मृत्मा विजो प्रसंग पर्वत भाई अलाक्ताता इच्छा थई 24 अवतार केवासे महरादनी मुर्ति देखानी 24 अवतारो प्रगट्थया 24 अवतारो लिन्थया सर्व अवतार एमा समाया पोते कोई मालेन न थाया सरिताओ मले ते सागरमा मल्या अवतार सवहरी वरमा क्यों सर्वो परिपणु जेम तारामा अने चंद्रमा फेर जे जे विरिते तीर अने तीरना नाखनारामा फेर जे आपड़ा सास्त्रमा द्रष्टांत पाया जे विरिते पारस्मनी अने चंद्रमा फेर जे एम अवतार अने अवतारी मा फेर जे अवतार चोकस महान जे पन अवतारी निद्रष्टिये अवतारो एपन भक्त समान जे वचनामरूत खोलो तमे आपड़ा सास्त्र उघाड़ अरे बिजुएक सास्त्र भक्त चिन्ता मनी जे सत्संग मा स्वामिनान संप्रदाय मा तमाम जग्याए तमाम जग्याए आ ग्रंथे वोच एटलो वदो लोक प्रिय वचनामरूत जेम छे जे विरिते हरिलामरूत छे विरिते भक्त चिन्ता मनी सत्गुरू निस्कुलांद स्वामिनो लखेलो भगवान श्रीहरिये पोतेज लखावेलो पोते वाचेलो महराजे पोतेज करेलो ग्रंथ यम कई सकाई चिन्ता मनी समाना ग्रंथ सर्वत्र मान्य छे आ ग्रंथमा केटली जग्याए वाद आवे एक वातनों उलेख करू प्रक्रण 104, प्रक्रण 105 स्रीजी महराज इमके तमें अमने भगवान सामाटे कहो चो संतों ने कईू अमेक्या गोवर्धन जेवो मुटो परवत तोड़ेओ छे अमेक्या हिरने कसिपु जेवा असूरों ने मार्या छे तो आमने भगवान सामाटे कहो चो क्यारे संतों ये कईू महराज भले तमें असूरों ने नथी मार्या असूर असूर जेनाथी बने छे येवा काम, क्रोद, इर्ष्या, लोब, अभिमान आ बदा दोस तमारा संकल पे स्मरण मात्रे करिने तमें टाली नाखो चो अरे जे मोटा मोटा काम अवतारों करिया छे ये काम तो तमारा स्मरण थी थाई छे तमारा असृतो द्वारा थाई छे तमारा साधो द्वारा थाई छे महराज तमें तो केवा चो आब दा दोस ने काढ़ी नाखो चो ए माटे दिये एने जविदारी तेतो अवतार ना अवतारी महराज तमे भगवान नहीं भगवान ना पन भगवान छो अवतार ना पन अवतारी छो महराज प्रगट हता महराज गणीवार भगतनी रितेपन रेता पोताना आथे अवतारूनी पुजा करी छे जन्मास्ट मेन उत्सव महराज खूब दाम दुम्ती गणीवार उजवयो छे बिजा भगतनी सिख्वाडवा माटे एतले गणा बधा महराज ने समझी सकता आतान गणा नोता पन समझी सकता काणके भगवान प्रगट हता एस्वर येपन बताउता अने बिजा नी सिख्वाडवा माटे पोते भगतनी रिते, साधूनी रिते रुता पन हता, वर्तता पन हता एतले रामानंद स्वामी ना अग्रणी सीश्य रामदास्वामी धाम्मा जवानाहता दुर्गपूर महात्मे नामनो संप्रदायनो संस्कुरुत नो प्रसिद्ध ग्रंद एनी एक नानी वाद तमने करू भाहरामदास्वामी धाम्मा जवानाहता महाराजने समाचार मल्या तुरंत संत अरिबक्तो साथे महाराज गडपूर पधार्या स्वामी ने दर्शन देवा माते आयवा स्वामी इच्छा करी महराज मारे पुजा करवी छे महराज नी पुजा करी स्वामी नो सरीर मा स्वास इतलो बदो हतो बोली नोता सकता बधा संतों ने भेगा करो मारे एक वाद करवी छे बधा संतों ने भेगा करया स्वामी बदा भेगा थेया तेरे वाद करेचे संस्कुरूत मा लखायली वाद थोड़ी गुजराती मा वाचूचू महराजने जो तमे सर्व अवतार ना अवतारी समझ सो तोज तमारू आत्यांति कल्यान थसे आ स्रीहरी सर्व परीचे तेम नाथी पर कोई नथी एम हूँ जानू छू आमा आ वात्मा जो हूँ लगारे पन असत्य बोलतो हूँ तो आ पांचसो पर्मन्सोना मने सम छे एतलू ज नहीं परन्तो आ आ आखु ब्रह्मांड भांग्यानू पाप महरे माथे छे अत्रा सत्यम यदा स्याचे तरही मे सपतह सथाम अस्ती ब्रह्मांड भंगस्या पातकम मे तथा महत्या आखु ब्रह्मांड तूटे एमा कितली गायो कितला साधू कितला मंदिरो कितला तिर्थो कितली मुर्तियो कितलू पाप थाए आ बद्धु पाप मने लागे जों खोटु बोलतो होतो आवी रिते संतोय पुरुसोतम नारणिने ओलखायवा छे समझ्या तमे धाम्मा जता जता छेल्लो जे रामदा स्वामिन आपेलो उपदेश आपड़ा संप्रदेना गणा सास्त्रों मा प्रसिद्ध छे केवानु येतलूज भगतो गुरुजी वारम वारापणने कहे छे सर्वो परीतो मारो एक महराच छे बिजु समझाई न समझाई बस येतलू नक्की करिले ये आ महराच सिवाई बिजो कोई बगवान नथी एक गाट वालीले ये आ पुरुसोत्तम नारेन सर्वो परी छे कोईनु खंडान कोईनु मंडान कोईनी टिका कोईनी टिपनी आपडे नथी करवी पन एक आ गोपडांद स्वामिय समझेवुचे सर्वावतार धर्तारम घजितो समय ओच्वेटले प्रमान गोपडान समी वाद करी सर्वावतार धर्तारम भुक्ति मुक्ति प्रदायकम आ पुरुसोतम नारेन केवा छे अवतार मात्रनु एस्वर्य पूरु पाड़नारा आ पगवान छे सीवजी या सत्य ने कis अतली मोती जो वाद करिस्न नई समझाए तमे ध्यान करो ध्यान करो, धीविय दर्षन थैया पगमापढ़या, प्रभुमा श्रद्धा जागी, प्रभुनी कृपा थी प्रभुनु दीव्य दर्शन्थ हयू औने भगवाननु दीव्य दर्शन्थ तानी साथे समझाई गयू क्या तो सिद्ध्योंना सिद्ध छे अवतार ना अवतारी छे इस्वरोंना पण इस्वर छे पछी तो प्रार्थना करी मने रस्वय करवादो महाराजे कई उतमें बनने समझी लो हुए घर घर नो माम लो छे आवा मारे क्या वच्चे पड़वू पछी सती तुरंत गया जल्दी थी केरी नो रस औने रोटली बनावी ने तरत लई आविया औने श्रीहरी ने तेना थी जमाडिया जमता जमता श्रीहरीय सतीने कहिऊ तमे मने कहो अहिया जे विप्र छे ते अने तमे कोण छो अवे आवी लिला करे तो पछ सतीन संसे थाई के ना थाई पिला विप्रत रसोय करे छे सती केरी नो रस ले नाइवा अने महाराज ने केलो महाराज जमो महाराज के हाच्चो बुलो तमें बे कौन छो हुँ आ वाद जानतो नथी तमें तमारी साफ वाद कहो जो कहसो तो हुँ अहीं रात रोकाईस जो स्पष्ट नहीं कहो तो हुँ अहीं रहिस नहीं आम पाची धमती आपी महाराज ये हवे आप आप केवी भूल भूलामनी थाए ये दादा एक बाजो अउतर नाउतरी जानवाना अने बीजी बाजो पाचा हाव अगनानी बनी जे बोलो गुचवा ये उकाम छेके नहीं एतले ज कहो ने कोई प्रोफेसर जोई है कोई सारा सम्ध समझावनारा जोई है बाकिया माती जे जे ने समझ वोई ते है समझी सके सतिये कहिव आप तो बदू जानो चो चता पूछो चो एतले हवे कहू चो पण पच्छी आप आपनी वाद कहे जो सतिये पाचा बांध्या हमें अमारू खुल्लू पाड़िये ची ये तो तमे तमारू पण खुल्लू करवू पड़ से कहिया विना कसी खबर पड़ती न थी पच्छी सति बोलिया जे आ हरद्वार धाम छे ते जेमना नाम उपर थी हरद्वार कहे वायू छे ते हर एटले के महादेव आ विप्र छे अने मने तेमनी पत्नी सति जानो पूर्वे अमें अहिया आविने तप करियो हतु तेना उपर थी आस्थान हरद्वार थायू तेमना दर्षन कोईने थता न थी आस्थान नो महिमा घणोज मोटो छे तेमें मारी वात सांभलो तमें जी अहिया तप करियो ते कया फड़नी इच्छा राखिने करियो हतु अध्यारे हे देवी ते वात मने कहो अवे स्रीजी मारत तो अगना नीबनीन बदु खोलवाज में डाग तमें अवे तप सामाटे करियो तु त्यारे सतीय कहियू हूं ते वात ने जानती न थी विप्रने बुलावी ने पूछी जूह मने तो मारा पती एक युक बे आक बंद करिन बेशी जै अटले बेशी गई अवे यहने पूछो केम बेशारी एतला मा विप्र रसोय बनावी ने लईयाविया सती ते जोईने मंद मंद हस्या वरणी एक कहियू मने तो गणी भूख लागी हती रसोय बनावा मा तमने गणी वार लागी मारू पेट वायू थीज भराई गयू छे अवे तेनो उपाई सुँ करवो विप्रेक यू तमे जम्वा लाग्षो एकले वायू दूर थाई जोसे पची वरणी ओड़कार खाई ने वायू ने बहार काडी ना क्यों आवे लीला करे बुख्या थई जाई अज्याना बनी जाई नाना बाळक बनी जाई अने येने पाचा एतला माते मनुस्च्य रूपमा भगवान छे त्यारे पने भगवान ओलखवा अगरा छे कारण के इदेखाय आपड़ा जेवा बोले आपड़ी जेम चरित्र करे आपड़ी जेवा एतले मनुस्य रूपमा भगवान होई त्यारे पन भगवान ने भगवान जाणवा अगरा छे त्यारे मनुस्य भाव नडे, अने मनुस्य रूपमा नव होई, त्यारे पन भगवान ने भगवान जानवा अगराची त्यारे मुरुती भाव नडे, कयो भाव नडे? में प्रेजेंटेशन मा बते हूँ तोने? दिव्य भाव, अ सास्त्रों नी आँख, अ महिमा नी आँख, अ स्रद्धाने विश्वास नी आँख, अ संत समागमना नेत्र जारे प्राप्त थाई ने, तमारे अजय भाव बहुस रसावात समझवा जिवेची, याद राग जो, क कोई पन वस्तु जोवा माटे आँख जोईए, पन प्रकास जोए के नई, आँख छे, सामे थामलों चे पन अंजवालू बद्धू बंद करी दो तो, देखाई, अवे प्रकास चे पन आँख न थी तो, तो पन देखाई, कोई पन आ जगत ना वस्तु ने जोवा माटे ने नेत्र जोईए, नेत्र पछी ए नेत्रने सुर्यों नो प्रकास पन जोईए, ए बे वस्तु होई तोज सामे कोई पन वस्तु ना दर्शन थाई, एवी रिते भगवान ने ओलखवा माटे सास्त्र जोईए, एकलू सास्त्र नथी चालतू, कान के सास्त्र ने आपड़े मागम जोईए, सास्त्र होई, हरी चरित्र अमुरू सागर जेवू, अने संतो होई, ए सास्त्र ने लईने, सास्त्र ना आधारे, जैरे भगवान नी वात करता होईने, तैरे बल बलाना संसय दूर थाई जाए, आपने या सभामा कितला यवा आरी भगतों छे, आजेवू याद करू, आजेवू याद करू, अमारा कंटकीना अरी भगतो, महा देव जीना पाका भगत, इ बदा तो अरी भगतों थे गया कथा सांबली ने, महराजनो निश्चे थे गयो, पने यमनो दिकरो ध्रू, सुरेश भगत नो, मने सु के खबर, मने के स्वामी, सीव जी थी मोटा कोई न थी, मैं के दुक्यम, मने के बिजा बदा देव ने, सीव जी तो महा देव, आपड़े तो हांबलवानू जरियो, अमेरिकन बोन छोकरो, गुजराती समझाए वो छू, आपड़े जो गुजरातीम जाजो बूलवा जो अर्थ जुदो करी नाखे, मैं के तो त अजेई भाई, आए एतला माते वाद करूछू, एतला माते कवूछू, क्या कथा सांबले छे, अत्यारी बेठा आशे, दर्रोज सांबलनारा, युवानो छे, कोलेजमा भणनारा छोकराओ छे, एना मनना प्रस्णो, आपड़ा संतो, आपड़ा गुरुजिनी कुरुपा सास्त्रो ने लेण वाद करवानी, सास्त्रो ने सहरे वाद समझावानी, एना मगजमा एवू उत्री गयू, एवू सिव्जी ये शिव्जी छे, शिव्जी ये भक्त छे, औने ये भक्त ना स्वामी, तो दुनियामा एक च्छे, भघवान स्वामी नारायान, पकुirmु ठ प्रकास मा धंकाई गया। सुरीनु अंजवालू एकलू हतु ए अंजवालामा धंकाई गया। एम अवतारो तो अवतारोज छे। पन ए अवतारो अवतारीनी आगलन ना ना जे। एनु स्तवन करे छे। कार्ण के अवतारी ए अवतारोनी एस्वरी आये पूझे। महराजावा चरित्रों करे छे एकले सास्त्र अने संत समागम। आब बे होईने तो मुमुक्सु क्यारेई पन भगवानने उलखवामा, संतने उलखवामा अने पोताना आत्माने उलखवामा क्यारेई भूलो न अपड़े त्रान उलखवो अगरू जे। गणी वार कथमवात करूछू, घणा बदायवा सारा सारा विशय उलखवाचू, दर्रोज वाचू विचारू, आना पर क्यारेक सारी सभाग करीशू अपड़े, त्रान विश्वास, मानसने आवी जाएने, एक पूतानी जहात, आत्मा उपर विश्वास, अगरो जे, पहार थी जाए, एकले महाराज मनुष्ची चरित्र करे छे, पाचा बुख्या थी गया, पेट मा वायू भराए गयो, महाराज किया वे तम्हें आवा मोडा, अमारू तू पेट वायू थी ज भराए गयो शू करिये, औरे महाराज जमो वायू निकली जसे, महाराज उड़ पहार खैने वायू बार काईड़ो, अने पची जमवानू सरू करियो, भोजन जमीने ते विप्रना मनने घणू राजी करियो, विप्र सोनाना थाल भरी, भरीने मोटी-मोटी केरियो लाविया, वीद प्रकारना मेवावो ने लाविया, ते विप्रनो घणो मोटो परिवा तो तमे तमारी बधी वात मने कहो पची विप्र बोल्या आप बदू जानो जो छो आपने उस सू कहू आ बधा तो आपना सेवकत छे मारू नाम संभू छे मारी साथे ना बधा मारो परिवार छे आपने प्रसंद करवा माते आमे बधा अहिया रहिने तप करिये छिये स्रीहर पुता ना कुटुम्ब साथे वात करता कहियू जेने हुँ चाहतो हतो ते योग आज आवी गयो घणा युगो थी अहिया तप करिये छिये त्यानू फ़ल आज आपनने मलियू आगलेक वात अधूरी हती महराजे सत्य ने पूछियू कि तमे तप सामाटे करता हाता सत्य कहिय उब्वे मनेखबर नथी ये तो पिला भुदेवने बोलावी अमारा पतिदेवने बोलावी येने पूछिलो ये वात अधूरी हती अवे सीवजी या स्प्रगट करे चे वात बीजी बदी अनन्द समरुद्धी मली सके कणू मोटू एस्वरिय प्राप्त थाई सके दारे मलता नथी गणा युगोती नर नारण देव पापोने नास करनारू महा भारे तप करे चे आवु उग्र तप नर नारण देव आ वरनी रूप स्रीहरीनी प्रस्नता पामवा करे चे आ वरनी राजनी रित्तो अलोकिक छे आवा ब्रह्माडोतो वारम वार उत्पन ध्याज करे चे पण आ वर्निना दर्षन नी वाद घणी दुरुलब छे वर्निना दर्षन आपणे अत्यारे पामिया छीए तथा अत्यारे आपणने तेमनी सेवाकरवा रूप लाभ मलियो छे तेज आपणने तपनु फ़ल मलियो छे या के दर्शन अब ही पाए एसी एही बात जो रहाए हम कु सेवा मिली अब जो वो यही तपके फल मिले सोवू इनसे अधिक न फल रहे ओरा एसे ही फल मिले यह थोरा आना थी अधिक कोई फल न थी येवू फल आ जग्याए वर्णी मलिया तेथी आपनने मलियू छे भगवान तो भक्तने आधिन छे तेथी आपने तप करियो हतु तेना थी पन अधिक फल आपियू छे आ वर्णी नो जे एक पलवार जितलो योग थाई योग थयो छे तेवू फल तो करोडो कल्प परियन तप करवा थी पन मलतू न थी तो वर्णी नी साथे रात दिवस रहवानू जे फल तेतो मुख थी कही सकाई तेम न थी वर्णी ना समागमना फल ने जे न समझी सके तेना जेवो तो बीजो कोई अगनानी न जानवो दर्शन रूपी फल ने छोडी ने जे अन्य पदार्थने चाहे छे तेतो पोताना मनुष्य जन्मनेज निरर्थक करी रहियो छे वर्णिना दर्शन करिया होई अने त्यमनी थोड़ी एवी पन जो सेवा करवामा आवी होई तो त्यनु घणू मोटु फळ मले छे सेवा करवा थी त्यमनों राजीपो कायमने माटे रहे छे भगवानने प्रसं करवाना जेजे साधन कहिया ते बद्धामा सेवाने मुख्य कही छे सेवाने योग्य एवा परमेश्वरनी मरजीने अनुसारे सेवा करवी जोई अने तेमा द्रढ़ पने धर्मने धारी राखवो जोई आजना दिवसने धन्य छे आजे आपना भाग्यने पन धन्य छे कारण के आजे आपनने स्रीहरीना सहजे दर्शन थया छे वारे वारे आओ लाग आओतो न थी पुजानी सामगरी विविद प्रकारनी लाओ जैने स्रीहरीनी सव पुजा करो फरी क्यारे आओ सुभग दिवस नहीं आवे नहीतर पाचलती पस्तावो थसे संभु एटले के महादेवजीना आवा वचन साम्भलीने तेमना बधा परिवार जनो ततकाल वरने रूप श्रियरीनी पुजा करवा माटे सोनाना थालमा बधो पुजानो सामान लईने मोटा राजानी जेम आविया हरद्वार नगरना समगर लोको ते पुजाना दर्शन करवा माटे आविया अकासमा वीद प्रकारना वाजिंत्रो वागवा लागिया ब्रह्मा एत्यादिक सहु देवताओ विमानुमा बेसी ने स्रीहरी ना दर्शन करवा आविया तेवो स्रीहरी ना उपर पुस्पोनी येने चंदन नी वृष्टी करवा लाग्या महादेव जिये कोई राजाना जेवो रूप धारन करियो स्रीहरी नी पुजा करवा लाग्या केशर मिश्री चंदन लईने स्रीहरी ना अंगो उपर तेनो लेप करियो अत्तर नी फोरम साथ चारे बाजू सभामा फिलाई रहती तेपची भाद भादना फुलोना घरेना स्रीहरी ने पहराविया तेपची प्रेम्थी आर्ती उतारी पुजा करवा गणा अज उपचारो लाविया हता त्यान करवा माटे वर्णी ना अंगोनी वारमवार धारणा करवा लाग्या प्रदक्षिना करिने दन्डवत प्रणाम करिया खुबज भाव बरी स्थुती करे श्रीहरी अनंत सक्तियों ने धारनारा छे एम समझी आवो ते सहुए परीपूर्ण लावो लिदो महादेवजीना बधा कुटुम्बे पन अपार प्रेम्थी श्रीहरी नी पूजा करी अने तेथी श्रीहरी ते सहुना उपर गणू प्रसन थया अने बधे जहिजे कार थयरे हो इती श्री सहजानंद स्वामी सिश्य सिद्धानंद मुनी विरिचित श्रीहरी चरित्राम्रुद सागरना दितिय पूर्मा अरत द्वारमा महादेवजी श्रीहरीने जमाडीने पूजा करी ए नामे बारमो तरंग समाप्त थयो